सीहोर जिले के श्यामपुरा दोहरा क्षेत्र में खनन माफिया सक्रिय हैं, जो प्रशासनिक अधिकारियों की मिलीभगत से क्षेत्र के शासकीय भूमि पर जमकर अवैध खनन कर रहे हैं।
सीहोर जिले के श्यामपुर दोहारा क्षेत्र में खनन माफिया सक्रिय है, जो प्रशासनिक अधिकारियों की मिलीभगत से क्षेत्र में शासकीय भूमि पर जमकर अवैध खनन कर रहे हैं। खनन माफिया अवैध रूप से मिट्टी, मोरम, कोपरा और काले पत्थर का खनन कर एक तो प्राकृतिक रूप से समृद्ध इस क्षेत्र को क्षति पहुंचा रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर शासकीय राजस्व का भी बड़ा नुकसान हो रहा है। रहवासी क्षेत्रों से सटे शासकीय बटले और पहाड़ पर अवैध खनन और भारी वाहनों की आवाजाही से ग्रामीणों को भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। श्यामपुर तहसील के तहत आने वाले ग्राम झरखेड़ा में खनन माफिया सक्रिय है। सूत्रों की माने तो ग्राम झरखेड़ा के सरपंच और उनके परिवार के लोग मिलकर अशासकीय भूमि पर अवैध रूप से खनन कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि बीते छह माह से सरपंच के परिवार के लोग अधिकारियों से मिलीभगत कर शासकीय भूमि और पहाड़ियों से अवैध रूप से मिट्टी, मोरम और पत्थर का खनन कर शासकीय राजस्व को भारी नुकसान पहुंचा रहे हैं। लीज कहीं और, खनन कहीं और। बताया जा रहा है कि झरखेड़ा सरपंच के भाई के नाम खदान की लीज स्वीकृत की गई थी, लेकिन सरपंच और उसके भाई स्वीकृत भूमि को छोड़ अन्य शासकीय बड़ले पर अवैध रूप से खनन कर रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि सरपंच और उनके भाई क्षेत्र में दबंगई करते हैं। अवैध खनन की सूचना अनेकों बार तहसील कार्यालय पर और खनिज विभाग में दी गई, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। सरपंच के परिजन कहते हैं कि सरपंच कहीं भी ग्राम पंचायत में खनन कर सकता है। जब इस संबंध में ग्राम झरखेड़ा के सरपंच सुरेश विश्वकर्मा से बात की गई तो उनका कहना था कि वह नियमानुसार खनन कार्य कर रहे हैं। इस मामले में श्यामपुर नायब तहसीलदार संतराम देशमुख का कहना है कि खनिज अधिकारियों के साथ स्थल निरीक्षण कर जांच की जाएगी, जबकि खनिज अधिकारी राजेंद्र परमार का कहना है कि अभी मेरे पास इस संबंध में कोई शिकायत नहीं आई है। यदि कोई लीज भूमि से हटकर खनन कर रहा है तो कार्रवाई ही होगी।
में जो अवैध रूप से खदानें हैं जिनकी मियाद,
इसमें दो तीन जो खदानें हैं, एक रुपेश नायर की है और एक भोपाल वाले की, एक नरेंद्र पाटीदार की है। इसके पेपर मैंने छः महीने पहले ही चेक कर लिए थे, तो वो समय सीमा से बाह्य नहीं है। और जो आप जिस चीज़ की शिकायत कर रहे हो उसको माइनिंग वाले से बात की है, माइनिंग इंस्पेक्टर आ जाएगा, संयुक्त रूप से जांच कर जो भी कार्रवाई होगी करेंगे।
नहीं, ऐसी शिकायतें भी मिल रही हैं कि
खनिज अधिकारी जो भी आएंगे उनके साथ में संयुक्त रूप से जांच करके बता दें।
अच्छा खदानें जो हैं,
इस संबंध में माइनिंग इंस्पेक्टर उचित जवाब दे सकेंगे, क्योंकि उनकी स्वीकृति से, उनकी जांच के बाद ही खदान स्वीकृत होती है।
जैसे हम गए थे तो कुछ ग्रामीणों ने।
की शिकायत मेरे पास में नहीं आई, यदि आती है तो हम जांच करके समुचित कार्रवाई कर देंगे। ठीक।